नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज मैं अपने गार्डन का आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दिखा रही हूँ। देखिए, जो मैंने कटिंग्स लगाई थी ये सारी अब चलनी शुरू हो गई हैं। ये सारे जो मैंने गर्मियों के प्लांट्स कटिंग से लगाए थे, सभी में नई ग्रोथ आ रही है और सभी अच्छे से चल रहे हैं। देखिए, ये भी देखिए नई पत्तियाँ इसमें आने लगी हैं। तो जितनी भी कटिंग्स लगाई थी बहुत अच्छे से ये सब चलने लगी हैं। और ये जो सर्दियों के प्लांट्स हैं, देखिए वर्बीना, अभी तो फूल वैसे आ रहे हैं लेकिन पीछे से ये सारी ख़राब होने लगे हैं, तो इनको भी हटाना पड़ेगा और हटा के इनमें भी गर्मियों के ही जो बास्केट्स हैं वो मैं तैयार करूँगी। इनमें पोर्चुलका, पर्सलेन या फिर कोई भी जितने भी हैंगिंग प्लांट्स हैं वो हम लगाएंगे। तो अभी तो फूल आ रहे हैं तो इसलिए मैंने ये निकाली नहीं है। ये सारे देखिए पिटूनिया के प्लांट्स हैं जो बिल्कुल जल गए हैं। गर्मी बहुत ज़्यादा होने लगी है अब, तो ये सब निकाल के इन सभी में हम नए प्लांट्स लगाएंगे। और अभी फूल तो देखिए आ रहे हैं लेकिन वही है कि पीछे से पूरे ख़राब हो गए हैं। ये देखिए हरी मिर्च का पौधा है जो पिछले साल का ही है और इस पर बहुत अच्छी ग्रोथ हुई है और मिर्च भी बहुत सारी आ रही हैं। हरी मिर्च का ये पौधा बारह इंच के गमले में लगा हुआ है और बहुत ही बढ़िया ग्रोथ कर रहा है, तो इसको छोटे गमले में भी खूब लगा सकते हैं। ये देखिए मैंने जो प्रूनिंग की थी जेड प्लांट की, ये सारी कटिंग्स चल गई हैं, सभी में आपको नई ग्रोथ दिख रही होगी। तो बहुत सारी कटिंग्स हैं, कम से कम बारह पंद्रह कटिंग्स हैं, सारी चल गई हैं। और टमाटर के पौधे भी अभी इस टाइम पर देखिए जलना शुरू हो गए हैं, तो जो भी ख़राब ब्रांचेस हैं वो सब मैं काट दूँगी इनकी। और ये बीन्स का प्लांट लगा हुआ है, इसको बाकला भी बोलते हैं, इसकी लंबी लंबी फली होती हैं। तो मैंने बीज लगाए थे सब्जियों के कुछ, तो वो सब मैंने रिपोर्ट कर दिए दूसरे गमलों में। और ये देखिए गुड़हल है जिसको मैंने कुछ दिन पहले रिपोर्ट किया था, अभी ये देखिए बिल्कुल पूरी तरह से स्वस्थ है। और यहाँ पर ये कुछ भिंडी के प्लांट हैं जो पहले मैंने बीज लगाए थे, तो अब इतने बड़े हो गए हैं ये। और ये गेंदे के कुछ छोटे-छोटे बहुत सारे यहाँ ग्रो गए हैं, मैं हटा दूँगी और इसको आराम से हम चलने देंगे। भिंडी के काफ़ी सारे प्लांट्स मैंने लगाए हैं और इन सभी पर छोटे-छोटे यहाँ भी देखिए भिंडी भी आना शुरू हो गई हैं। यहाँ पर देखिए तोरी के प्लांट हैं, ये भी इतने बड़े हो गए हैं अभी और इन पर भी फूल आने लगे हैं। ये मैंने रिपोर्ट किया था तो वीडियो डाला था इसका। अभी ये एक महीने के भी नहीं हुए हैं प्लांट और देखिए इन पर फूल भी आने स्टार्ट हो गए हैं। तो कुछ सब्जियां तो मैंने पहले लगा दी थी और कुछ फिर से मैंने बीज ग्रो किए हैं अभी गर्मियों के। ये देखिए सारे पर्सलैन की बास्केट्स हैं, अभी देखिए कैसे हरी भरी हो गई हैं और बहुत अच्छे से इन सभी में ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। कई बास्केट्स में फूल भी बहुत ज़्यादा आने लगे हैं। अभी शाम का टाइम है, सुबह के टाइम बहुत अच्छे फूल इनमें खिलते हैं। और ये गुलाब का प्लांट जो बहुत अच्छे फूल इस टाइम पर दे रहा है और नई ग्रोथ भी इसमें बहुत अच्छी आ रही है। जब ये फूल देना अभी बंद कर देगा उसके बाद इनकी प्रूनिंग करके हम छोड़ देंगे ताकि बरसात में ये बहुत ही अच्छे से ग्रोथ करें, नई ब्रांचेस इनमें आ जाएं। तो अभी तो ये अच्छे फूल दे रहे हैं, अप्रैल में तो अच्छे फूल इन पर खिलते हैं।
ये देखिए हारे सिंगार का पौधा है, इस पर भी कलियाँ आने लग गई हैं, छोटी छोटी सी दिख रही हैं और इसकी भी मैंने पूरी प्रूनिंग कर दी थी। बहुत सारी ब्रांचेस इसमें आई हैं अभी और कलियाँ भी सभी पर ज़रूर आएंगी। इस वाले बाल्टी में मेरा लगा हुआ है कृष्ण कमल की बेल लगी हुई है, इस पर भी नई ग्रोथ स्टार्ट हो गई है और इस पर बहुत ही सुंदर फूल आते हैं। तो अभी गर्मियों में ये बहुत अच्छे से ग्रोथ करना शुरू इसने कर दिया है। यहाँ पर देखिए ये है टिकोमा का प्लांट, इसकी भी मैंने प्रूनिंग की थी और प्रूनिंग के बाद इस पर अच्छे से ब्रांचेज आई हैं और कलियाँ भी आने लगी हैं। तो प्रूनिंग करके बहुत अच्छा रिजल्ट सभी पर मिला है। ये केले का पौधा है, देखिए कितने अच्छे से ग्रोथ कर रहा है। इसको मैंने अभी थोड़े दिन पहले छोटे गमले से बड़े गमले में रिपोर्ट किया था, उसके बाद इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी हो रही है। और साइड में मैंने इसके गेंदा लगा रखा है और एक सूरजमुखी का प्लांट भी लगा दिया है और कुछ इसमें पर्सलैन भी अपने आप ही ग्रो हो गई हैं। तो बड़ा गमला है अभी ये काफ़ी और इसकी ग्रोथ केले की बहुत अच्छी हो रही है इस टाइम पर। देखिए दोस्तों, ये है मेरा आंवले का पौधा जिसकी मैंने पूरी प्रूनिंग कर दी थी। इस पर बहुत अच्छे से ग्रोथ आ गई है। अभी शाम का टाइम है इसलिए इसकी पत्ती मुड़ रही है। और इसके पास ही ये है कनेर के पौधे, दो एक साथ लगाए हुए हैं और नीचे ये पर, यहाँ पर ये पर्सलेन लगी हुई है और ये पूरे जेट प्लांट हैं सारे। बहुत अच्छे से ये भी ग्रोथ कर रहे हैं सारे। और इसी के पास ही यहाँ पर मैंने जो मेरी पुरानी ये गुलदाउदी के प्लांट हैं, देखिए इनकी सबकी प्रूनिंग कर दी थी और इन पर फूल आने वाले हैं। अभी सभी पर खूब सारी कलियाँ आ रही हैं। अभी अप्रैल में इन पर अच्छे फूल एक बार ज़रूर आएंगे क्योंकि कलियाँ इन पर आ रही हैं। इसी के पास यहाँ पर ये सूरजमुखी के दो प्लांट मैंने इसमें लगाए हुए हैं, सारे ये बीज से ही ग्रो किए थे। और देखिए ये प्लांट कितना छोटा रह गया है, उसके बराबर वाला कितना बड़ा हो गया है। और ये मिर्च का पौधा है जो मैंने आपको दिखाई दिया है पहले। देखिए दोस्तों, ये एक और भिंडी का पौधा है यहाँ पर, इस पर देखिए छोटे से पर ही कैसे फूल आ रहे हैं। और इसी के पास ही मेरा टमाटर के प्लांट लगे हुए हैं। टमाटर के पुराने प्लांट हैं, इनकी जो ख़राब ब्रांचेस थी वो मैंने कट कर दी हैं, तो अभी ये अच्छे से थोड़ा सा बच गए हैं और उन पर फूल भी आ रहे हैं। इसी के पास यहाँ पर देखिए मैंने ये प्याज लगाई हुई है, प्याज बहुत अच्छे से चल रही है। कुछ ये गिर गई हैं, काफ़ी बड़ी हो रही हैं, तो इनको मैं कट करूँगी, पत्तियाँ यूज़ में आएंगी और हमारे जो नीचे प्याज है इसमें वो बड़ी होगी। तो काफ़ी सारी प्याज हो रही है। और यहाँ पर देखिए अनार का पौधा है और इस पर पहला फूल आया है अनार पर, तो मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है। पहली बार पहला एक अनार अभी इस पर लगा है, मुझे और कहीं फूल दिखाई नहीं दे रहा, एक ही फूल आया है बस। ये भी वर्बिना का प्लांट अभी तक बचा हुआ है और इसी के पास गेंदे हैं काफ़ी सारे और गेंदे के पास ही कुछ पिटूनिया के दो प्लांट रखे हुए हैं जो अभी ठीक चल रहे हैं। देखिए इस पर तो फूल भी बड़े हैं और काफ़ी अच्छे से ये अभी तक बचा हुआ है, तो इसको मैं नहीं छेड़ रही हूँ अभी। तो ये बहुत ही बढ़िया चल रहा है। पानी का ध्यान रख रही हूँ, थोड़ा ऐसी जगह पर रखा है जहाँ पर धूप थोड़ी सी छन छन के आती है, तो इसीलिए अभी ये अच्छे से चल रहा है। ये देखिए यहाँ पर ये पेंजी के प्लांट भी अभी बचे हुए हैं, उनको मैंने छेड़ा नहीं है। बहुत ही सुंदर इनके फूल लगते हैं, अभी कम आ रहे हैं लेकिन अभी आ रहे हैं। ये देखिए मधुमालती की बेल है जिस पर अभी थोड़े दिन पहले ग्रोथ स्टार्ट हुई थी और बहुत सारे इस पर कलियाँ आ रही हैं। आप देखिए हर एक ब्रांच पर इसमें कलियाँ आने लगी हैं। बहुत ही जल्दी हमारा ये मधुमालती का जो प्लांट है वो फूलों से भरने वाला है। तो इसकी बहुत सारी कलियाँ मुझे दिख रही हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। इसमें मैंने वर्मी कंपोस्ट डाला था, उसके बाद इसमें मैंने कुछ मूंगफली के छिलके मैंने इसमें डाले हुए थे और राख वाख में डालती रहती हूँ। केले के छिलके मैंने इसमें डाले हैं, बहुत ही अच्छे फूल इस पर आए हैं। ये गुड़हल के प्लांट हैं और देखिए ये कड़ी पत्ता का प्लांट यहाँ से मैंने काटा था तो एक ही ब्रांच आई, इसके बाद मैंने फिर से इसको कट कर दिया है। तो अभी इसमें मुझे लग रहा है कि दो या फिर तीन ब्रांच आएंगी। मुझे इसे घना करना है इसलिए मैं इसको कट करा है बार बार, और नीचे से भी थोड़ा सा मोटा भी हो जाएगा यहाँ से। ये चांदनी का प्लांट है, इसकी भी प्रूनिंग की हुई है। और ये गुलाब हैं हमारे जो पहले से ही प्रूनिंग करके सेट हैं, उन पर फूल भी आ रहे हैं। इसी के पीछे अंगूर की बेल है जो बहुत ही अच्छे से ग्रोथ कर रही है। मुझे लगा था शायद इस बार कुछ अंगूर एक आध मुझे देखने को मिलेगा, लेकिन इस पे इस बार भी कोई अंगूर नहीं आया है, शायद नेक्स्ट ईयर आए। और ये है हमारे मोगरा का प्लांट, देखिए कितनी सारी कलियां इस पर आई हैं। इसकी भी मैंने प्रूनिंग की थी फरवरी में और अच्छे से इसमें खाद वाद दे के इसको छोड़ दिया था। बस इसमें मैं पानी का ही ध्यान रख रही हूँ। और बहुत ही अच्छी ग्रोथ आप देखिए, हर एक ब्रांच पर कलियाँ इसमें बनने लगी हैं, तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। इसके फूलों में बहुत अच्छी खुशबू होती है, बहुत ही बढ़िया ग्रोथ इस पर आई है। आप वो वीडियो ज़रूर देखिए जब मैंने इसमें किस तरह से इसको तैयार किया था। बहुत सारी इस पर कलियां हैं और फूल भी इस पर डेली अभी खिल रहे हैं। दोस्तों ये देखिए गुड़हल के प्लांट, इन पर कितनी सारी कलियां आई हैं। हर एक ब्रांच पर कलियां बिल्कुल भरी हुई हैं, गुच्छों में कलियां आ रही हैं। कुछ ही दिन में बिल्कुल बहुत सारे फूल हमारे गुड़हल पर, मोगरा पर, इन पर आने वाले हैं। बिल्कुल पूरी तरह तैयार हो गए हैं, खूब सारी कलियां इन पर आ रही हैं। और जो भी मैंने इनमें दिया है वो वीडियोस में शेयर किया है, ज़्यादा कुछ नहीं, बस जो भी घर के फर्टिलाइज़र होते हैं वो और वर्मी कंपोस्ट यही मैंने इसमें डाला है। और देखिए ये है ये मधुकामिनी का प्लांट, इस पर भी हर एक ब्रांच पर कली आ रही है। ये भी बहुत ही जल्दी पूरा भरने वाला है फूलों से। दोस्तों देखिए जो मैंने अभी परसों वीडियो डाला था गुलाब के प्लांट्स रिपोर्ट किए थे, ये वो प्लांट हैं। देखिए तीनों ही प्लांट बिल्कुल स्वस्थ हैं, बिल्कुल भी नहीं मुरझाए हैं, फूल भी खिल रहा है। तो आराम से अगर हम रिपोर्ट करते हैं प्लांट्स, और अभी ये थोड़ा सा कम धूप में ही रखे हुए हैं शेड में, बहुत ही बढ़िया तरह से अभी तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है। तो अभी ये तीन दिन से सही है तो अब ये ठीक रहेंगे। इसके अलावा यहाँ पर देखिए हमारे गेंदे के ये प्लांट काफ़ी अच्छे से चल रहे हैं। ये वाला गमला मैंने खाली किया है, इसमें सब्जी लगाऊंगी।
और ये गेंदे का प्लांट देखिए कितने अच्छे से पूरा फैल गया है और इसका जो फूल है वो बड़े वाला फूल है, बहुत ही बढ़िया फूल आ रहे हैं। यहाँ पर देखिए प्याज कितनी अच्छी ग्रोथ कर रही है बड़े गमले में। यहाँ पर भी मैंने कुछ प्याज प्याज के पौधे लगा दिए थे और ये भी बड़ा वाला गेंदा है, कितने अच्छे से कितना बड़ा हो गया है। तो बड़े गमले में अगर हम लगाते हैं तो ग्रोथ तो अच्छी होती है सभी प्लांट्स की। तो इसमें अभी ये सारे गेंदे वगैरह लगे हुए हैं, ये पत्ता गोभी है और यहाँ पर भी ये देखिए सूरजमुखी के प्लांट हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये है हमारा पत्ता गोभी का एक और प्लांट। ये काफ़ी बड़ी गोभी हो गई है, बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रही है। ये और एक बाकला का यानी बीन्स का प्लांट है जिसमें लंबी लंबी फली होती है। सब्जियों के कुछ प्लांट्स मेरे लग चुके हैं और कुछ अभी मैंने नए ग्रो किए हैं। ये है देखिए शरीफा का प्लांट, कस्टर्ड एप्पल। इस पर पहली बार फूल आ मतलब कलियाँ मुझे दिख रही हैं, शायद इस बार इस पर कुछ कस्टर्ड एप्पल लगे। और देख मैंने तो पहली बार ये प्लांट लगाया है, फर्स्ट टाइम इस पर इस तरह से फूल और कलियाँ दिख रही हैं। ये है देखिए अंजीर का पौधा, अंजीर एक मुझे दिख रही है और एक साइड में यहाँ पर भी आ रही है, तो अंजीर भी आ रही है इस पर। और इसके पास ये है आड़ू का पौधा, देखिए दो आड़ू इस पर लगे हैं, पहली बार ये आड़ू इस पर आए हैं। तो पहली बार फल कम आते हैं, दूसरी बार में अच्छे आते हैं। और ये हमारा चीकू का पौधा जो कई बार आपने देखा है, इस पर कुछ चीकू लगे भी हुए हैं और नए फूल भी इस पर आने शुरू हो गए हैं, दोबारा से इस पर बनने शुरू हो जाएंगे। अब चीकू देखिए काफ़ी सारे फूल आ रहे हैं, तो कुछ ये लगातार इस पर आते रहते हैं, फूल बनते भी रहते हैं और नए फूल भी इस पर खिलते रहते हैं, तो बराबर ये चलता रहता है। यहाँ पर ये मैंने कुछ और बीज लगाए हैं, इसमें लौकी के बीज देखिए निकलने शुरू हो गए हैं, भिंडी के निकल रहे हैं, इसमें लौकी, कांसी फल, खीरा और बाकी जितनी भी गर्मियों की सब्जियाँ होती हैं ज़्यादातर मैंने सारी दोबारा से फिर से ये ग्रो की हैं, क्योंकि पहले वाले कुछ प्लांट्स ग्रो हुए थे, कुछ पता नहीं बारिश हो गई थी बीच में तो वो ख़राब हो गए थे, और इसलिए अब के मैंने फिर से दोबारा सारे ग्रो किए हैं। तो अभी कुछ दिन में ये ग्रो हो जाएंगे, अभी दो तीन दिन पहले ही मैंने बीज लगाए हैं। ये देखिए एक और है गुलदाउदी का प्लांट, ये भी पूरा देखिए कलियों से भरा हुआ है। और ये है देखिए दोस्तों बेलपत्र का प्लांट, इसकी मैंने पूरी हार्ड प्रूनिंग कर दी थी, इसमें इतनी सारी ब्रांचेस आई हैं, घना हो गया है पौधा और बहुत ही फ्रेश सुंदर पत्तियां इस पर आई हैं, बहुत ही सुंदर हो गया है ये प्लांट। तो बेलपत्र का पौधा तो घर में ज़रूर हमें लगाना चाहिए। तो ये एक छोटा सा ओवरव्यू था गार्डन का। वीडियो आज का कैसा लगा ज़रूर बताइए, अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, bye.